नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। रायपुर में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने कहा कि विकसित भारत 2047 हमारा सपना नहीं बल्कि लक्ष्य है और हम इस लक्ष्य की ओर तीव्रता से जा रहे हैं। बीते कुछ सालों में हमारी सोच में काफ़ी बदलाव आया है। आज का भारत जिस विकास के साथ आगे जा रहा है, हम हर क्षेत्र में वर्ल्ड लीडर हैं। इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय के अड़तीसवां स्थापना दिवस के मौके पर धनखड़ ने ये बातें कही। धनखड़ ने आगे कहा कि सबसे अधिक डिजिटल ट्रांजैक्शन हमारे भारत में होते हैं। भारतीयता हमारी पहचान है और इस पर हमें गर्व है। कभी असफल होने के डर से किसी चीज़ को आगे नहीं बढ़ाएंगे तो आपका नुकसान कम और देश का नुकसान ज़्यादा है। कृषि में जितने स्टार्टअप की संभावना है उसका इस्तेमाल करें। सभी बड़े-बड़े उद्योग ऐसा ही कर रहे हैं। इससे पहले कृषि विश्वविद्यालय परिसर में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़, राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंदन और मुख्यमंत्री विष्णु देव साय ने मौलश्री का पौधारोपण किया। धनखड़ ने कृषि स्टार्टअप, बायोटेक और कृषि विज्ञान केंद्र द्वारा लगाए गए विभिन्न स्टॉलों का निरीक्षण किया। कार्यक्रम के दौरान उपराष्ट्रपति धनखड़ ने संजीवनी राइस का शुभारंभ भी किया। उनके साथ राज्यपाल और सीएम विष्णुदेव साय भी मौजूद रहे। छत्तीसगढ़ के इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय में धान की एक किस्म तैयार की गई है जो कैंसर में भी फायदेमंद है। इस बात का दावा करने वाले इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने किया है। धान की इस किस्म को संजीवनी नाम दिया गया है। संजीवनी धान इम्यूनिटी बढ़ाने के साथ स्तन कैंसर पीड़ितों के इलाज में भी मददगार है। विश्वविद्यालय प्रबंधन ने Bhabha atomic research centre Mumbai की मदद से छह साल में इस किस्म को तैयार किया है। आम जनता तक पहुंचाने के लिए विश्वविद्यालय प्रबंधन ने इसके तीन प्रोडक्ट भी तैयार किए हैं। इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।